Divya Lok Se Sandesh, मंगलवार 20 जुलाई 1999 प्रातः 10 बजे। प्रिय मालिक Pujya Babuji Maharaj कहते हैं, इस आश्रम के लिए धैर्य रखो। हम तुम्हें बता चुके हैं कि इसे भुलाया नहीं गया है, इसको केवल पुनर्स्थापित किया जा रहा है। कुछ अहंकारी जो अत्यधिक सशक्त होते हैं, यह विश्वास करते हैं कि वे सही कर रहे हैं, लेकिन अंत में जाकर वे इस प्रक्रिया में सिर्फ बाधक ही बन रहे, बन रहे होते हैं। यह अब कुछ समय की ही बात है, वहाँ पर भी जो होना चाहिए वही होगा। इसे इसकी संपूर्ण भव्यता में अत्यधिक प्रबल दिव्य ऊर्जा को फैलाते हुए देखो, यही इसकी नियति है। दूसरी जगहों की तरह यहाँ भी इसका आध्यात्मिक अस्तित्व स्थापित होगा। ईश्वर चीज़ों का प्रबंध अपने तरीकों से करता है। समय का सिद्धांत पृथ्वी संबंधी है। अपने बाकी बचे हुए जीवन में तुम्हारे लिए जो कार्यक्रम निर्धारित किया गया है उसका अनुसरण करके लाभान्वित हो। उसका अनुपालन करो हृदय से, संकल्प शक्ति से और अत्यधिक दीनता के साथ उस विश्वास के लिए जो हमने तुम में किया है। माध्यम कहते हैं, इसके अलावा और कुछ कैसे हो सकता है बाबूजी? आप जो कुछ मेरे लिए कर रहे हैं, मैं अपने आप को उसके लिए बहुत अयोग्य मानती हूँ। बाबूजी कहते हैं, इसलिए इस भावना को बनाए रखना उचित होगा। तुम्हारी यही बात हमें पसंद है। हम तुम्हें तुम्हारी आध्यात्मिक भूमिका के बारे में जो कुछ भी बताते हैं उसके प्रति तुम में निर्लिप्तता का भाव। इस प्रकार से तुम्हारा अहम तुम्हें यह विश्वास नहीं दिलाएगा कि तुम दूसरों से उत्कृष्ट हो और तुम्हारे व्यवहार में यह कोई व्यवधान भी नहीं पैदा करेगा। मेरी प्यारी बिटिया, हम जानते हैं कि तुम्हारा प्रेम निस्वार्थ और शर्त रहित है। ऐसा बहुत सारे दूसरे अभ्यासियों के साथ में नहीं है जो देहधारी मालिकों को घेरे रहते हैं। यह तो तुमको ईश्वर की देन है कि तुम इस प्रकार से प्रतिक्रिया करती हो और यह मानती हो कि हमारी प्रोत्साहित करने वाली टिप्पणियों से वास्तव में तुम्हारा संबंध नहीं है। इसे ऐसे ही जारी रखो। एक दिन तुम्हें इन सभी टिप्पणियों की वास्तविकता का अनुभव होगा। Pujya Babuji Maharaj.